Om Shanti. Om Shanti. अंतर मन में ज्योति जगा लो, होगा दूर अंधेरा। शिव का कर लो ध्यान आ रहा पावन पुण्य सवेरा। तुम हो कौन, कहाँ से आए, अपने आप को जानो। राजयोग के द्वारा अपना परम पिता पहचानो। इसी राजपथ पर चल कर तुम पालो अपना बसेरा। तुम हो आत्मा तन से न्यारे, परमात्मा को प्यारे। दिव्य गुणों को धारण करके योगी बनो दुलारे। ज्योति बिंदु ही तोड़ेगा ये माया मोह का घेरा। अंतर मन में ज्योति जगा लो, होगा दूर अंधेरा।
Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti.
Om Shanti. मुरली की तारीख है दो एक इक्कीस। इक्कीस कल से लेकर के शुरू हो गया। बाबा भी हमको इक्कीस जन्मों का वर्षा दे रहे, तो इसलिए जब हम बोलते इक्कीस तो ये भी हमें याद रखना है कि बाबा कैसे हम बच्चों को इक्कीस जन्मों के लिए पवित्रता, सुख, शांति, संपत्ति, हर चीज का वर्षा दे रहे। अब प्राप्त नहीं कोई वस्तु हम देवताओं के खजाने में और अभी हम ब्राह्मणों के खजाने में। बाबा हम बच्चों को ब्राह्मण बनाकर देवता बना रहे और देवता बनाने के लिए बाबा श्रीमत देते हैं कि बच्चे मेरी श्रीमत का पालन करोगे तो आप देवता बन सकते, श्रेष्ठ बन सकते। बाबा में जब हम बच्चों को निश्चय होता है, बाबा के साथ हमारा संबंध जुटता है और बाबा के साथ हमारी प्रीत हो जाती है, तो प्रीत की रीत क्या है? बाबा कहते बच्चे बाबा की श्रीमत को रिस्पेक्ट देना, रिगॉर्ड देना, ये है बाबा को प्रीत का सबूत देना। और जो बच्चे बाबा की श्रीमत को रिस्पेक्ट देते, रिगॉर्ड देते हैं, थोड़ा भी उसकी, उसके अंदर अपनी मनमत मिक्स नहीं करते, जो भी आज्ञा मिली, जैसी आज्ञा मिली, चाहे हमें वो आवे ना आवे, उसका अनुभव हो न हो, वो हमारे पसंद की हो या न हो, श्रीमत मिली माना करना है। फिर बाबा कहते बच्चे ऐसी श्रीमत का पालन करने वाले बच्चों की जो विशेषता है ना, वो ये रहती है कि वो कभी मुरली मिस नहीं करेंगे।
क्योंकि मुरली के अंदर ही बाबा की सब श्रीमत है। मुरली मिस हो गई तो बहुत श्रीमत हमारी मिस हो जाएगी, हम वंचित रह जाएंगे। इसलिए कोई भी हालत में बाबा की मुरली को हमें मिस नहीं करना है। सुनना भी है, पढ़ना भी है, मनन चिंतन भी करना है, चार्ट भी रखना है, चेकिंग करनी है। आज बाबा मुरली में बार बार ये भी याद करा रहे कि बाबा सत बाप है, सत टीचर है, सतगुरु है। तीनों रूप से बच्चों को याद करना है। अच्छा, एक रूप से भी याद करो तो बाबा याद आएगा, भूलना नहीं है। तो ऐसी मीठी मीठी शिक्षाओं भरी मुरली सुनेंगे। मीठे बच्चे, बाप की श्रीमत का रिकॉर्ड रखना, बाप की श्रीमत का रिकॉर्ड रखना, माना मुरली कभी भी मिस नहीं करना। नोट करो, बुद्धि के अंदर भी मुरली कभी मिस नहीं करना, हर आज्ञा का पालन करना। प्रश्न है, अगर तुम बच्चों से कोई पूछे, इतना अच्छा प्रश्न और उत्तर है, दिल खुश हो जाती है। सुनो ध्यान से, अगर तुम बच्चों को कोई पूछे राजी खुशी हो, जब एक दो में मिलते हैं तो अधिकतर ये पूछेंगे ना, कैसे राजी खुशी हो, ठीक हो आप सभी। तो कोई पूछते राजी खुशी हो, तो तुम्हें कौन सा जवाब फलक से देना है, नशे से, फलक से क्या जवाब देना चाहिए हम बच्चों को? उत्तर है, बोलो, अरे परवाह थी पार ब्रह्म में रहने वाले की, वो मिल गया। परवाह थी पार ब्रह्म में रहने वाले की, वो मिल गया, बाकी क्या चाहिए? पाना था सो पा लिया, अब कुछ पाने का बाकी न रहा। तुम ईश्वर, ईश्वर बच्चों को, ईश्वरीय बच्चों को किसी भी बात की परवाह नहीं। तुम्हें बाप ने अपना बनाया, तुम्हारे पर ताज रखा, फिर परवाह किस बात की? हम क्यों नहीं खुश राजी रहेंगे? तो बाबा ने कहा, देखो ऐसे फलक के साथ हमें उसका रिस्पॉन्ड करना है। सामने वाला सुनते देखता ही रह जाए, आश्चर्य खाए।
Om Shanti. बाप समझाते बच्चों की बुद्धि में जरूर होगा कि बाबा बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है। मुरली की शुरुआत बाबा ने इससे ही की है और बीच-बीच में भी बाबा ने याद कराया। तो बच्चों की बुद्धि में है कि बाबा हमारा बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है। इसी याद में जरूर होंगे। बाबा की उम्मीद है हम बच्चों में कि मुरली के पहले हम योग करते हैं तो हम तीनों को याद करते ही होंगे। याद है तीनों? अगर नहीं तो अभी भी याद करो। ये याद कभी कोई सिखला भी नहीं सकते। बाप कल्प कल्प आकर सिखलाते हैं। वही ज्ञान सागर है, पतित पावन है। फिर बाबा दूसरी बार कह रहे बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है। तीनों को याद करो, तीनों को सामने रखो। बहुत इसके अंदर हमको पुरुषार्थ में अलर्टनेस आती है। वर्षा याद आता है, पढ़ाई याद आती है, लक्ष्य याद आता है और सतगुरु के रूप में श्रीमत याद रहती है। ये अब समझा जाता है जबकि ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला। बच्चे बल समझाते भी होंगे परंतु बाप को ही भूल जाते हैं तो टीचर गुरु कैसे याद आता रहेगा। सबसे पहले आता है बाप जिसने जन्म दिया, उसके बाद आता है टीचर, फिर आता है गुरु। तो बाबा कहते हैं अगर बच्चे बाप को ही भूल जाएंगे तो आगे कैसे टीचर सतगुरु को याद करेंगे। तीनों को याद रखना है। बच्चे भी लिखते हैं, बच्चे लिखते हैं, बाबा हम भूल जाते हैं, माया ऐसी प्रबल है, ड्रामा अनुसार है तो बहुत ही सहज। बच्चे समझते हैं ऐसा कभी कोई हो नहीं सकता। क्या नहीं हो सकता कि वही हमारा बाप भी हो, टीचर भी है और सतगुरु भी है। तीसरी बार बोला बाबा ने, ये दूसरे के लिए नहीं कह सकते। सच सच, इसमें गपोड़े की भी कोई बात नहीं है। अंदर में समझना चाहिए ना, तीनों भी संबंध हमारे घूमते रहने चाहिए, संबंध में प्रैक्टिकल चलना है।
परंतु माया भुला देती है। बच्चे कहते हम हार खा लेते हैं, तो कदम कदम में पदम कैसे होगा? अगर हार हो गई, गड़बड़ हो गई, पदम नहीं हो सकती, कमाई नहीं हो सकती। देवताओं को ही पदम में पदम की निशानी देते हैं, सबको तो नहीं दे सकते हैं। ईश्वर की ये पढ़ाई है, मनुष्य की नहीं। पढ़ाने वाला स्वयं ईश्वर। मनुष्य की ये पढ़ाई तो कभी हो नहीं सकती है, बल देवताओं की महिमा की जाती है, परंतु फिर भी ऊंचे ते ऊंच तो एक बाबा है, बाकी उनकी बढ़ाई क्या है? क्यों आज बाबा कहते गदाई कल राजाई। देखो ब्रह्मा बाबा ने भी अपने अनुभव में क्या कहा, साक्षात्कार हो गया विनाश का, स्थापना का, स्वर्ग का। बोला ये गदाई क्या करेंगे अभी? तो ऐसे ही बाबा कहते हैं कि हम बच्चे ऊंचे भी रहते हैं, देवता भी बनते हैं, फिर नीचे भी गिरते हैं, लेकिन बाबा की महिमा अपरंपार सदैव एक ही है। अभी तुम पुरुषार्थ कर रहे हो ऐसा लक्ष्मी नारायण बनने का। जानते हो कि इस पुरुषार्थ में बहुत फेल हो जाते हैं, पढ़ते फिर भी उतने हैं जितने कल्प पहले पास हुए थे। वास्तव में ज्ञान है बड़ा सहज, देखा जाए तो कोई तकलीफ नहीं, छोटा बच्चा भी समझ सकता है ज्ञान को। बाकी रही बाबा को याद करने की बात। अच्छा, याद भी बच्चे को जब बाप का परिचय मिला, बच्चा बाप को नहीं भूलता, लेकिन यहाँ बाबा कहते माया भुलवा देती है ना। तो वास्तव में ज्ञान बड़ा सहज है, परंतु माया भुलवा देती है। बाबा कहते बच्चे अपना चार्ट रखो, फिर बाबा रास्ता बताते कि भूल कम होवे, माया पर हम जीत पा सके। तो बाबा कहते बच्चे उसके लिए चार्ट लिखो, रेगुलर लिखो। होता क्या है, सब अच्छी तरह जानते हैं, हुँ? परंतु लिख नहीं पाते। दो चार दिन लिखेंगे फिर ढीले हो जाएंगे, लिख नहीं पाते। कहाँ तक बैठ लिखें? अच्छा, अगर लिखते भी हैं तो जांच करते हैं, दो घंटा याद में रहे, फिर वह भी उनको मालूम पड़ता है, जो लिखेंगे उनको मालूम पड़ता है, जो बाप की श्रीमत को अमल में लाते हैं। बाप तो समझेंगे ना कि इन बेचारों को ना लज्जा आती होगी, नहीं तो श्रीमत अमल में लानी चाहिए। जो बच्चे नहीं लिखते हैं, कम याद करते हैं, तो लिखने में भी उनको अच्छा नहीं लगता, लज्जा आती है, क्या लिखे, पुरुषार्थ बराबर नहीं है, बाबा को याद भी नहीं कर रहे बराबर, मुरली मिस कर रहे। तो बाबा कहते हैं फिर क्या होता है, श्रीमत अमल में नहीं ला सकते। परंतु दो परसेंट मुश्किल बच्चे चार्ट लिखते हैं। भाई सभी तैयार हो जाओ, सावधान रहो, बाबा की श्रीमत है, अच्छी तरह अपनी चेकिंग करो, क्योंकि अभी वापस जाने का समय आ गया। हिसाब किताब को चुकतुक करना है, खाते को खत्म करना है। बच्चों को श्रीमत का इतना रिकॉर्ड नहीं है। जो ऐसे बेपरवाह रहते, अलबेले रहते, बचपने में रहते ना, तो बाबा कहते जैसे उनको बाबा की श्रीमत का रिकॉर्ड नहीं, रिस्पेक्ट नहीं। कौन मिला, कौन पढ़ा रहा है, क्या बना रहा है। मुरली मिलते हुए भी पढ़ते नहीं है। दिल में जरूर होगा, बाप कहता तो सच है, हम मुरली नहीं पढ़ते। अब जो नहीं पढ़ते हैं और आज की मुरली सुनेंगे तो उनको जरूर कॉन्शियस तो खाएगा ना, यहाँ बाबा आप सच कह रहे हो, हमारी मुरली कई बार मिस हो जाती है, लेकिन हमको उस लिस्ट में नहीं रहना है। तो अगर हम मुरली नहीं पढ़ते और उनको क्या समझाएंगे, मार्गदर्शन तो मिलता नहीं हमको। इतना मुरली चला करके बाबा फिर शांत हो गए और बाबा ने योग कराया। ऐसे कई बार साकार में बाबा ने किया, तो फिर सभी बच्चे याद की यात्रा में बैठ गए। आप सभी भी बाबा को अच्छी तरह याद करो, अपने को आत्मा समझो, बाबा को तीनों संबंध सामने रखो। बाबा आप बाप भी हैं, टीचर भी हैं, सतगुरु भी हैं, सर्व संबंध आपके साथ हैं। मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा न कोई। अच्छा, याद की यात्रा। फिर बाबा ने वापस कहा Om Shanti.
रूहानी बाप रूहानी बच्चों को समझाते हैं। ये तो बच्चे समझते बरोबर हम आत्मा हैं, हमको परमपिता परमात्मा पढ़ा रहे हैं। और क्या कहते हैं? कहते हैं बच्चे मुझे याद करो, स्वर्ग के मालिक बनेंगे। अब इसमें बाप भी आ गया, पढ़ाई और पढ़ाने वाला भी आ गया, सदगति दाता भी आ गया। तीनों को बाबा ने चौथी बार याद कराया, बाप, टीचर, सतगुरु। थोड़े अक्षर में सारा ज्ञान आ जाता है। यहाँ तुम आते ही हो, इसको रिवाइज कर, इसलिए मुरली को मिस नहीं करना है, सेंटर पे जाना मिस नहीं करना है, रिवाइज होता रहता है। बाप भी यही समझाते हैं, क्योंकि तुम खुद कहते हो ना बाबा हम भूल जाते हैं, इसलिए यहाँ आते हो रिवाइज करने के लिए। मधुबन में भी आत्मा रिफ्रेश होने जाती, रिवाइज करने जाती है, अथवा हम सेंटर पर जाते हैं। मधुबन में तो पूरा वर्ष नहीं होते, सेंटर पर जाते तो वहां भी तो रिवाइज करना होता है। बल कोई यहाँ रहते हैं तो भी रिवाइज नहीं होता, जिनको नहीं करना है वो कहाँ भी रह के नहीं कहेंगे, कहाँ भी रह के नहीं कर, करेंगे, थोड़े अलबेले रहेंगे। तो बाबा कहते कोई यहाँ रह के भी नहीं करते, तकदीर में नहीं है। तदबीर तो बाबा कराते, पुरुषार्थ बाबा कराते, तदबीर कराने वाला तो एक ही बाप है। इसमें कोई की पास खातरी नहीं हो सकती है। एक एक को अलग कहाँ तक पढ़ाएंगे भाई, पक्षपात करे, एक एक को बैठ के बाबा पढ़ावे, कितने ढेर बच्चे। उस पढ़ाई में कोई बड़े आदमी के बच्चे होते हैं ना, तो क्या होता है, उनको स्पेशल पढ़ाते, खास उनके लिए टीचर रखते हैं। और हमारा जमाना जब था, छोटे थे हम, तो ट्यूशन लेते थे। ट्यूशन में एक्स्ट्रा पैसा फी आदि देनी पड़ती है, टीचर हमको अलग से टाइम देता है। लेकिन लास्ट लास्ट जब एग्जाम्स होते थे तो एक दो महीना ट्यूशन लेते थे, उसमें भी थोड़ा जिनको लगता था कि हम वीक हैं तो वो खास ट्यूशन लेते हैं। तो बाबा कहते हैं कि देखो यहाँ पर तो बाबा पढ़ा रहे हैं, बाबा कहते उस पढ़ाई में कोई बड़े शाहूकार के बच्चे होते तो स्पेशल पढ़ाते, क्योंकि टीचर जानता है कि ये डल है, इसलिए उनको स्कॉलरशिप के लायक बनाते हैं। ये बाप ऐसा नहीं करते हैं, ये तो एक रस सबको पढ़ाते। बाबा के लिए सब बच्चे हैं, सब स्टूडेंट्स हैं। बाबा कहते मैं सबको एक जैसा पढ़ाता हूँ। वो हुआ टीचर का एक्स्ट्रा पुरुषार्थ कराना।
ये तो एक्स्ट्रा पुरुषार्थ किसको अलग से तो नहीं कराते ना, एक साथ बाबा सबको बता देते, जो जितना करेगा उतना पाएगा, और वो ट्यूशंस लेते तो एक्स्ट्रा पुरुषार्थ हो जाता। <coughs> ये तो एक रस सबको पढ़ाते हैं, वो हुआ टीचर का एक्स्ट्रा पुरुषार्थ कराना। वो तो एक्स्ट्रा पुरुषार्थ किसको बाबा तो नहीं कराते। एक्स्ट्रा पुरुषार्थ माना मास्टर कुछ कृपा करता है। ऐसे तो भल पैसे लेते, जो ट्यूशन लेंगे वो पैसे तो लेते हैं, क्योंकि खास टाइम दे करके पढ़ाते हैं, जिनसे वो ज्यादा पढ़ करके होशियार हो जाए। यहाँ तो ज्यादा कुछ पढ़ने की बात ही नहीं, बड़ी सरल पढ़ाई, बच्चे ज्यादा कुछ नहीं आता है। अच्छा, अल्फ और बे को याद करो, दैवी गुणों को धारण करो, पवित्रता अपनाओ, बस बात पूरी हो गई। तो बाबा कहते हैं कि बच्चे कोई ज्यादा पढ़ने का नहीं है, उन तो कितनी किताबें, कितनी सब्जेक्ट्स थैले भर भर के स्कूल में लेके जाते। यहाँ एक नोटबुक लानी होती है बाबा के घर में, कहीं तो वो भी नहीं लाते। स्टूडेंट हैं हम, लाना चाहिए, लोग लोग लिखना भी चाहिए। तो बाबा कहते हैं यहाँ तो कोई ऐसी कोई बात ही नहीं है, इनकी तो बात ही नहीं है। बाबा एक ही महामंत्र देते, बच्चे मन मना भव। याद से क्या होता है ये तो समझते हो कि बाप पतित पावन है, जानते हो उनको याद करेंगे तो हम पावन बन जाएंगे। अब तुम बच्चों को ज्ञान है, जितना याद करेंगे उतना पावन बनेंगे। अगर कम याद किया तो बोलो क्या होगा? हुँ? कम याद किया तो बाबा कहते हैं कम पद पाएंगे, कम पावन बनेंगे। ये तुम बच्चों के पुरुषार्थ पर डिपेंड करता है। बेहद के बाप को याद करने से हमको लक्ष्मी नारायण बनना है। उन्हों की महिमा तो हर एक जानते हैं, कहते भी है ना कि आप पुण्यात्मा हो, हम पापात्मा हैं। ढेर मंदिर भी बने हुए हैं, वहां सब क्या करने जाते हैं? दर्शन से तो कुछ फायदा होता नहीं है, एक दो को देख करके चले जाते, महिमा कर लिया थोड़ा, एक दो को मिले, दर्शन किया, हम्म, चले जाते, बस दर्शन करने जाते। बालाजी जाएंगे, वैष्णो देवी जाएंगे, क्या होता है? मूर्तियों का दर्शन ही तो होता है। फलाना यात्रा पर जाता है, हम भी जावे, अब इससे क्या होगा? कुछ भी नहीं। तुम बच्चों ने भी तो यात्राएं की है, जैसे और त्योहार मनाते हैं ना, वैसे यात्रा भी तो एक त्योहार समझते, बड़े प्रेम से जाते हैं, उमंग रहता है। हुँ? अभी तुम याद की यात्रा, तुम्हारी याद की यात्रा भी एक त्योहार है, वो भी ऐसे समझ के जाते, प्रैक्टिकल बाबा कहते ये है एक त्योहार।
तुम याद की यात्रा में रहते हो, अक्षर ही एक है, मन मना भव। ये तुम्हारी यात्रा अनादि अनादि चलेगी अंत तक। वो भी कहते हैं वह यात्रा हम अनादि करते आए, परंतु तुम अभी ज्ञान सहित कहते हो कि हम कल्प कल्प ये यात्रा करते हैं। बाबा आकर के यात्रा सिखलाते हैं। वो चारों धाम जन्म बाय जन्म यात्रा करते आए। कौन सी? जिस्मानी यात्रा। ये तो बेहद का बाबा कहते कि बच्चे मुझे याद करो तो तुम पावन बन जाएंगे। आजकल तो वहां भी गंद लगा पड़ा है, पावन नहीं रहते। यात्राओं पर जाते थे ना तो तब तक ब्रह्मचर्य का पालन करते, बीड़ी सिगरेट वगैरह नहीं पीते। आजकल कुछ भी नहीं, सब कुछ करते रहते। तो बाबा कहते वहां भी गंद हो गया है, पावन नहीं रहते हैं। इस रूहानी यात्रा का तो किसी को पता भी नहीं है। तुमको अभी बाप ने बताया है कि ये याद की सच्ची यात्रा है। वह यात्रा का चक्कर लगाने जाते हैं, फिर भी वैसे के वैसे बन जाते। चार दिन घूम के आए, चलो कोई थोड़ा चार दिन ध्यान भी रखा, भगवान को याद किया, फिर घर आ गए, वैसे के वैसे चक्कर लगाते रहते हैं। जैसे वास्को डी गामा ने सृष्टि का चक्कर लगाया, ये भी चक्कर लगाते हैं। इसके ऊपर बाबा को गीत याद आया, बहुत बार मुरली में वो गीत बजता है, कौन सा किसी को याद आया? हाँ, चारों तरफ लगाए फेरे फिर भी हरदम दूर रहे, महफिल में जल उठी शमा परवाने के लिए। तो चारों तरफ चक्कर लगा, लेकिन बाबा आपको पहचान नहीं सके, फिर भी हरदम दूर रहे। भक्ति मार्ग में तो कोई मिला नहीं सकते, भगवान को कोई मिलता ही नहीं ना, वो तो जब आएगा तब मिलेगा। भगवान से दूरी रहे, फेरे लगाकर फिर भी घर में आकर पांच विकारों में फंस जाते हैं। वह सब यात्राएं हैं झूठी। अभी तुम बच्चे जानते हो ये पुरुषोत्तम संगम युग है, जबकि बाबा आए हैं। एक दिन सब जान जाएंगे कि बाबा आया हुआ है, मेरा बाबा आ गया, मेरा बाबा आ गया। बाबा कहते सारी दुनिया विश्व की सर्वात्माएं जान जाएगी। देखो कितना अच्छा लगेगा, सबको पता चलेगा। और हम विशेष बच्चे, भगवान आखिरी मिलेगा, लेकिन कैसे ये तो कोई जानता ही नहीं है। ये तो मीठे मीठे बच्चे जानते हैं कि हम श्रीमत पर भारत को स्वर्ग बना रहे हैं। भारत का ही तुम नाम लेंगे ना, उस समय तो कोई और धर्म होता नहीं है।
सारी विश्व पवित्र बन जाती है। अभी तो ढेर धर्म है, बाबा आकर तुमको सारे झाड़ की भी नॉलेज देते, झाड़ की नॉलेज, चक्र की नॉलेज, सीढ़ी की नॉलेज तुमको स्मृति दिलाते हैं। तुम सो देवता थे, हम सो ब्राह्मण से देवता, फिर सो क्षत्रिय बने, सो वैश्य बने, सो शूद्र बने, अभी तुम सो ब्राह्मण बन गए। ये हम सो का अर्थ बाबा ने कितना सहज करके समझा दिया। ओम अर्थात मैं आत्मा, फिर हम आत्मा कैसे चक्कर में आती है? वह तो कह देते आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो आत्मा। एक भी नहीं जिसको हम सो का अर्थ मालूम हो। किसी को सपने में भी नहीं आएगा देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ब्राह्मण, ये हम सो का अर्थ है, किसको नहीं मालूम। बाबा कहते ये जो मंत्र है ना, वो हरदम याद रखना चाहिए। चक्र बुद्धि में नहीं होगा तो चक्रवर्ती राजा कैसे बनेंगे? अभी हम ब्राह्मण बने, मैं आत्मा ब्राह्मण बनी, फिर हम सो देवता बनेंगे। ये तुम कोई से भी जाकर पूछो, कोई भी नहीं बता सकेगा। सपने में कोई सोचेगा मैं देवता बन सकता? नहीं। वह तो चौरासी का अर्थ भी नहीं जानते, कुछ भी नहीं जानते, ना हमसो का अर्थ न चौरासी का अर्थ। भारत का उत्थान और पतन गाया हुआ है, वो ठीक है। सतो प्रधान, सतो रजो तमो, या सूर्यवंशी, चंद्रवंशी, वैश्यवंशी, शूद्रवंशी। अभी तुम बच्चों को ये सब मालूम पड़ गया। कितनी नॉलेज दे दी बाबा ने। बीज रूप बाप को कहते ज्ञान का सागर। तो ज्ञान के सागर ने कंप्लीट नॉलेज हम बच्चों को दे दी। वह इस चक्र में खुद नहीं आते, ऐसे नहीं हम जीवात्मा सो परमात्मा बन जाते, नहीं। बाबा आप समान नॉलेज फुल बनाते। भगवान नहीं बन जाएंगे हम, परमात्मा नहीं बनेंगे, मास्टर नॉलेज फुल बन जाते। आप समान गॉड नहीं बनाते। इन बातों को बहुत अच्छी तरह समझना है, तब बुद्धि में चक्र चल सकता है। और इसीलिए फिर नाम रखा स्वदर्शन चक्र। और हम बच्चे हैं स्वदर्शन चक्रधारी।
तुम बुद्धि से समझ सकते हो हम कैसे चौरासी के चक्कर में आते हैं। इसमें तो सब आ जाता है, चक्कर में सब आ गया, ज्ञान पूरा। समय भी आता है, वर्ण भी आते हैं, वंशावली भी आती है, जन्म भी आते हैं, सब कुछ आ जाता है। अब तुम बच्चों की बुद्धि में ये सारा ज्ञान होना चाहिए। याद है ना सभी को? ऐसे नहीं अपने चक्कर को ही भूल गए, सब कुछ याद करो, वर्ण, कुल, जन्म, जो कुछ भी है, स्टेजेस। नॉलेज से ही तो ऊंच पद मिलता है ना। नॉलेज होगी तो औरों को भी देंगे। यहाँ तुमसे कोई पेपर आदि तो नहीं भराए जाते ना। कायदे प्रमाण स्कूलों में क्या होता है, हाँ पेपर दिए जाते हैं, भराए जाते हैं, लिखाए जाते हैं। बाबा ने तो उनसे भी मुक्त रखा है। उन स्कूलों में जब इम्तिहान होता है तो पेपर्स विलायत से भी आते हैं। कई एग्जाम्स के जो पेपर बने हुए होते हैं ना, विदेश से आते हैं। जो विलायत में पढ़ते होंगे उन्हों की तो वहीं रिजल्ट निकालते रहेंगे। उनमें से कोई बड़ा एजुकेशन अथॉरिटी होगा तो वो जांच करते होंगे पेपर्स का। जो होशियार होते हैं, अथॉरिटी वाले होते हैं, उनको फिर वो जो जिन्होंने पेपर लिख के दिए उसकी जांच करते, नंबर बनाते। तुम्हारे पेपर्स की जांच कौन करेगा? हाँ, भी ये मुख्य प्रश्न आ गया, अटेंशन से सुनो। हमारे पेपर्स की जांच कौन करेगा? रोज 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 कौन जांच करेगा? बाबा कहते तुम खुद करेंगे। हम भी तो मास्टर बन गए ना, हम खुद करेंगे। खुद को जो चाहो सो बनाओ, पुरुषार्थ से जो चाहो वो पद बाबा से ले सकते। छुट्टी है, खुली छुट्टी है। प्रदर्शनी आदि में बच्चे पूछते हैं, क्या पूछते हैं आने वालों को, क्या बनेंगे? देवता बनेंगे, बैरिस्टर बनेंगे। हाँ, मैंने पहले भी कई बार बताया है कि पहले ट्रांसलाइट होते थे जब हम लोग प्रदर्शनी समझाते, तो पहला पहला बहुत अच्छा चित्र होता था जिसमें देवता, बैरिस्टर, डॉक्टर ऐसे लाइट होती थी, और उनको पूछते थे आने वालों को सब लाइट करके क्या बनना चाहते हो, तो नेचुरल है देवता सबको अच्छा लगेगा ना। क्या बनेंगे? जितना बाबा को याद करेंगे, सर्विस करेंगे, उतना फल मिलेगा। जो अच्छी तरह बाबा को याद करते वो समझते हैं कि हमको सर्विस भी करनी है, प्रजा भी तो बनानी है, ये राजधानी स्थापन हो रही है ना, तो उसमें सब चाहिए। वहाँ वजीर तो होता ही नहीं है। वजीर की दरकार किसको रहती है? जिसको अक्ल कम होती है, तब तो राय चाहिए। तुमको वहां राय की दरकार ही नहीं है।
बाबा के पास राय लेने आते हैं, स्थूल बातों की राय लेते हैं। कई बार कई बच्चे लेते, बाबा पैसे का क्या करें या धंधा कैसे करें। बाबा कहते ये दुनियावी बातें बाबा के पास नहीं ले आ सकते हो, ये ये मत लेके आओ। हाँ, कहाँ दिल शिकस्त बन न जाए तो बाबा क्या करते, कुछ न कुछ आथत दे करके बता देते। बाबा एकदम से मना भी नहीं करते, अच्छा बच्चे ठीक है चलेगा, ऐसा करो, थोड़ा बच्चे गिल्टी में ना आ जाए। ये कोई मेरा धंधा तो नहीं है ना, हाँ, तो कोई बाबा का कोई स्पेशल ये धंधा है नहीं। मेरा तो ईश्वरीय धंधा क्या है, तुमको रास्ता बताना। तुम विश्व के मालिक कैसे भी बनो, तुमको मिलती उसकी श्रीमत, बाकी सब है आसुरी मत। सतयुग में कहेंगे श्रीमत, कलयुग में कहेंगे आसुरी मत। वो है सुखधाम, वहां ऐसे भी नहीं कहेंगे सतयुग में क्या तुम राजी खुशी हो। सतयुग में पूछेगा कोई? क्यों पूछेगा, सबको मालूम है सब राजी खुशी है, वहां नहीं पूछते हैं। तबीयत ठीक है, ये अक्षर वहां नहीं होते हैं, यहाँ पूछा जाता है कोई तकलीफ तो नहीं है, राजी खुशी हो। इसमें भी बहुत बातें आ जाती है। अभी तो कोरोना के कारण सोचेंगे इसलिए पूछते तबीयत ठीक है। वहां दुख है ही नहीं जो पूछा जाए। ये दुख की दुनिया है, वास्तव में तुमको कोई पूछ नहीं सकता है। बल माया गिराने वाली है तो भी बाप तो मिला ना। तुम कहेंगे क्या तुम खुश खैराफत पूछते हो? जवाब दो, तुम खुश खैराफत पूछते हो? अरे हम ईश्वर के बच्चे हैं, हमसे क्या खुश खैराफत पूछते हो? परवाह थी पार ब्रह्म में रहने वाले बाबा की, वो मिल गया, फिर किसकी परवाह? ये हमेशा याद रखो हम किसके बच्चे हैं। ये भी बुद्धि में ज्ञान है कि जब हम पावन बन जाएंगे ना, फिर लड़ाई भी शुरू हो जाएगी। तो जब भी तुमसे कोई पूछे कि तुम खुश राजी हो, तो बोलो हम सदैव खुश राजी हैं, सदैव खुश राजी हैं। और खुश राजी रहना है, नाराज ना खुश नहीं होना है। अच्छा बीमार हो गए, बीमार हुए ना तो भी बाबा की याद में रहो, ज्ञान मिला हुआ है। तुम स्वर्ग से भी ज्यादा यहाँ खुश राजी हो, ये लाइन नोट करो। स्वर्ग से भी ज्यादा यहाँ खुश राजी मिला कौन? बाबा, सत बाप, सत टीचर, सतगुरु।
जबकि स्वर्ग की बादशाही देने वाला बाप जो है वही तो हमको मिल गया, वो हमको इतना लायक बनाता है, तो हमको क्या परवाह रखी है। ईश्वर के बच्चों को क्या परवाह, वहां देवताओं को भी कोई परवाह नहीं, देवताओं के ऊपर ईश्वर है, तो ईश्वर के बच्चों को क्या परवाह होगी। बाबा हमको पढ़ाते, और फिर बाबा हमारा टीचर भी है, सतगुरु भी है। बाबा हमारे ऊपर न ताज रख रहे, हम ताजधारी बन रहे। तुम जानते हो हमको विश्व का ताज कैसे मिलता है। बाप ताज नहीं रखते, ये भी तुम जानते हो। सतयुग में बाप अपने, सतयुग में बाप अपना ताज अपने बच्चों पे रखते। बच्चे को बिठाएगा ना गद्दी पर, उसको अंग्रेजी में कहते क्राउन प्रिंस। यहाँ जब तक बाप का ताज बच्चे को मिले तब तक बच्चे को उत्कंठा रहती है कहाँ बाप मरे तो ताज हमारे सिर पर आए। देखो कितना फर्क है। सतयुग में प्रेम से बाप से मिलता है, अपने बच्चे पे ताज रखते। यहाँ बच्चे को ये रहता है कब बाप मरे तो मेरी प्रॉपर्टी हो जाए। आशा होगी प्रिंस से मैं महाराजा बनूं, वहां तो ऐसी बात है नहीं। अपने समय पर कायदे अनुसार बाप अपने बच्चों को ताज देकर खुद किनारा कर लेता है। बड़ी कायदे की दुनिया है। वहां वानप्रस्थ की चर्चा ही नहीं होती। बच्चों को महल आदि दे देते हैं, आशाएं सब पूरी हो जाती है। तुम समझ सकते हो सतयुग में तो सुख ही सुख है, दुख का नाम ही नहीं है। प्रैक्टिकल में सब सुख तब पाओगे जब वहां जाएंगे। अभी तो बाबा से सुन रहे हैं ना बातें, जब जाएंगे वह तो तुम ही जानो कि स्वर्ग क्या होगा। एक शरीर छोड़ फिर वहां कहाँ जाएंगे। अभी तुम्हें प्रैक्टिकल में बाबा पढ़ा रहे, तुम जानते हो हम सच सच स्वर्ग में जा रहे। वह तो सिर्फ कह देते स्वर्ग पधारा, स्वर्गवासी हुए। मालूम थोड़ी है कि स्वर्ग कहाँ किसको जाता है। जन्म जन्मांतर ये अज्ञान की बातें सुनते आए, अभी बाबा तुमको सत्य बातें सुनाते, सत्य बात सुनाते भी है, सत्य बनाते भी है, सतयुग भी बनाते हैं और हमको स्वर्गवासी सच्चा सच्चा बनाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते।
धारणा के लिए मुख्य सार है पहला, सदा राजी खुशी रहने के लिए बाबा की याद में रहना है। याद है ना अभी क्या जवाब देंगे कोई पूछेगा तो। पढ़ाई से ऊपर, पढ़ाई से अपने ऊपर राजाई का ताज खुद ही रखना है, जितना पढ़ेंगे उतना पाएंगे। दूसरा, श्रीमत पर भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा करनी है, सदा श्रीमत का रिकॉर्ड रखना है, ये बात भूले नहीं, बाबा का रिकॉर्ड रखना है। वरदान, कनेक्शन और रिलेशन द्वारा मनसा शक्ति के प्रत्यक्ष प्रमाण देखने वाले सूक्ष्म सेवाधारी भव। कनेक्शन रिलेशन द्वारा मनसा शक्ति के प्रत्यक्ष प्रमाण देखने वाले सूक्ष्म सेवाधारी भव। जैसे वाणी की शक्ति व कर्म की शक्ति का प्रत्यक्ष प्रमाण दिखाई देता है, वैसे सबसे पावरफुल है साइलेंस शक्ति। तो साइलेंस शक्ति, शक्ति का प्रत्यक्ष प्रमाण देखने के लिए बाप दादा के साथ निरंतर क्लियर कनेक्शन और रिलेशन चाहिए। इससे कहते योग बल। ऐसी योग बल वाली आत्माएं स्थूल में दूर रहने वाली आत्मा को भी सन्मुख का अनुभव करा सकती है। आत्माओं का आवाहन करके उन्हें परिवर्तन भी कर सकती है। यही सूक्ष्म सेवा है। इसके लिए एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाओ। एकाग्रता की शक्ति के लिए साइलेंस, मौन और तपस्या। स्लोगन है, अपने सर्व खजानों को सफल करने वाले महादानी आत्मा है। अपने सर्व खजानों को जो सफल करते हैं वो है महादानी। Om Shanti.
तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका। तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका। प्रभु तेरी मीठी यादों में, प्रभु तेरी मीठी यादों में रस है मौलाई मस्ती का। तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका।